खबर राजदानी के चोमू से है जहां विधायक रामलाल शर्मा ने सरकारी अस्पताल का ओचक्ट इन्रेक्शन किया और इसी दोरान अस्पताल में फैली गंदगी को देखकर विधायक नाराज की जताई तो वहीं अस्पताल के बार्डों की दूरदशा को देखकर विधायक ने सीमचो नरुतम शर्मा को शिकायत भी की और साथ ही अस्पताल में तेरे डॉक्टरों की नियुक्ती के बावजूद महज तीन चिगर्सक उपस्तित होने पर भी उन्होंने जम कर लतार लगाई इस मौके पर विधायक शर्मा ने कहा कि पिछले 5 सालों में अस्पताल की काया प्लड की गई लेकिन अब अस्पताल के एक बार फिर से खराब हालत देखकर वो काफी नाराज हैं जो काफी हमको भी नीचा देखना पड़ता है और आज इसी लिए उच्छक निर्फिन के अंदर बैडचीट उपलब दे लेकिन बैडचीट लगाने वाला नहीं है और टोईलेट है लेकिन टोईलेटों को साब करने वाला नहीं है ऑस्पतिल के अंदर अन्य जो व्यवस्त लाब उठाई आज भी स्क्राइब से मेंने बात किये और अभी समिछ सर्माजीज में बात करके इससे होस्पिटल की एक जांच करा के जो भी इस मामले के अंदर अपरवाई बरत रहें उनके लाब कारवाई